हिमालय के पहाड़ पर बर्फीले तूफान की चपेट में आने के बाद खुद को उस विचित्र स्थान पर पाकर साधक चाहकर भी अपने मन को काबू में नहीं रख पा रहा था। रह रहकर उसे विचार आ रहे थे कि उसके साथ आखिर हो क्या रहा है। उसे ये भी निश्चित नहीं हो पा रहा था कि वो जीवित है या फिर मृत्यु को प्राप्त कर चुका है। इन्हीं विचारों के साथ जाने कब उसकी आंख लग गई। इस बार जब उसकी आंखें खुली तब उसे आत्मिक शांति के साथ ही शारीरिक स्वास्थ्य भी बेहतर महसूस हो रहा था। हाँ, शरीर में कमजोरी जरूर आ चुकी थी, लेकिन वो अब ये जानने को उत्सुक था कि उसके साथ हुआ क्या था और उसके बाकी साथी कहाँ हैं। तभी उसे एक गंभीर आवाज सुनाई दी, कुछ क्षण के लिए अपनी आंखें बंद करके बैठ जाओ। आंखें बंद करने से पहले उसने देखा कि एक साधु उसके सामने आकर खड़े हुए हैं। उसने उनके आदेश का पालन किया और अपनी आंखें बंद कर ली। तब साधु बाबा ने उसके सर पर अपना हाथ रख दिया। उसे तत्काल बंद आंखों से प्रकाश ही प्रकाश दिखाई देने लगा। उस प्रकाश में उसे एक फिल्म की भांति उसके अंतिम दिन की वो घटना साफ दिखाई देने लगी। पहाड़ पर बर्फीले तूफान के बीच वो अपने साथियों के साथ फंसा दिखाई दे रहा था। तभी जोरदार आवाज के साथ बर्फ का एक पूरा पहाड़ उन पर आ गिरा। उसने देखा कि अपने सभी साथियों के साथ वो बर्फ में दब चुका था। उसे धीरे-धीरे मंद होती अपनी सांसें साफ सुनाई दे रही थी। कुछ देर के बाद उसकी सांसें बंद हो गईं और वो मर गया। ये दृश्य देखते हुए वो साधक पसीने से नहा गया। खुद को मरते हुए देखना कोई आसान काम है भी नहीं। कुछ क्षणों के बाद तूफान शांत हुआ। उसने देखा कि एक लंबी जटाओं वाले साधु बर्फ खोदकर उसमें कुछ ढूंढ रहे हैं। कुछ देर के बाद बाबा ने बर्फ में से एक लाश निकाली। ये उसकी ही लाश थी। साधु बाबा उस लाश को कंधे पर उठाकर एक बड़े पहाड़ पर चढ़ रहे थे।
आगे चलकर एक गुफा में बाबा जी ने प्रवेश किया। ये गुफा इतने दुर्गम स्थान पर थी कि कोई मानव वहां तक पहुंचने की कल्पना भी नहीं कर सकता। बाबा जी ने गुफा में प्रवेश करते ही आग जलाई और लाश के शरीर से सारे कपड़े हटाकर उसे आग के पास लेटा दिया। इसके बाद उन्होंने किसी सुगंधित द्रव्य से लाश पर रगड़ रगड़ कर कोई जड़ी बूटी का लेप लगाया। इसके बाद बाबा ने अग्नि के सामने बैठकर कुछ मंत्र पढ़े और इसके साथ ही लाश की सांसें दोबारा चलने लगीं। लेकिन इसके बाद भी बाबा ने अग्नि को लगातार कई दिनों तक जलने दिया और उस साधक के शरीर की कई दिनों तक सेवा की। इस बीच दो बार साधक की आंखें खुली, लेकिन बाबा ने उसे वापस सोने को कहा। इस तरह तीन महीने बीत चुके थे और अब वो साधक पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गया था। इतना देखने के बाद उसकी आंखों के सामने का प्रकाश धुंधला होते होते गायब हो गया। उसकी आंखों से आंसुओं की धार बह रही थी और वो ये समझ नहीं पा रहा था कि आखिर क्यों एक साधु ने उस पर इतनी कृपा की है। आंखें खोलने पर सामने वही साधु आंखें बंद किए हुए ध्यानावस्था में बैठे दिखाई दिए। उसने तुरंत बाबा जी के पैर पकड़कर उन्हें धन्यवाद दिया। वो बोला, बाबा जी, आपने मेरी जितनी सेवा की है उतनी धरती पर कोई और नहीं कर सकता। मेरे जैसे नास्तिक और दुष्ट पर आपकी करुणा का क्या कारण था? आपको कैसे पता चला कि मैं बर्फ में दब चुका हूं और मेरे बाकी के साथी कहाँ हैं? साधक ने कई प्रश्न एक साथ पूछ डाले। तब बाबा जी ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, इस जन्म के तुम्हारे कर्म निश्चित ही मेरी करुणा पाने के योग्य नहीं हैं, लेकिन मनुष्य जीवन बहुत विराट होता है। कई जन्म पहले तुम मेरे शिष्य थे। कुछ समय तुमने मेरे साथ बिताया था और साधना का आरंभ किया था, किंतु विधिवश तुम विषयों में भटक गए और नए नए जन्म लेते रहे।
जन्म मरण के इस खेल में उलझकर तुम अपनी साधना को भूल चुके थे। इस जन्म में भी बर्फ के नीचे दबकर तुम मर चुके थे, लेकिन ये जन्म भी तुम्हारा इस तरह व्यर्थ जाता देखकर मुझसे रहा नहीं गया और इसीलिए मैंने तुम्हें बचा लिया। तुम्हारे बाकी के तीनों साथी बर्फ में दबकर मर चुके हैं और तुम्हें यहाँ आए हुए तीन महीने से ज्यादा समय हो चुका है। तुम्हारे परिवार के सदस्य भी तुम्हें मृत समझकर तुम्हारा क्रियाकर्म कर चुके हैं। इस जन्म में तुम्हारा यह पुनर्जन्म अपनी बची हुई साधना पूरी करने के लिए हुआ है। ये वार्तालाप चल ही रहा था कि तभी गुफा में एक दिव्य कन्या का आगमन हुआ। देवी सदृश उस युवती के हाथ में एक थाल थी जिस पर रेशमी वस्त्र बिछा हुआ था। उसने थाली को नीचे रखा और बाबा के चरणों में प्रणाम किया और फिर बिना कुछ बोले ही वो वहां से चली गई। बाबा ने साधक से कहा, इतने दिन लगातार कुछ ना खाने की वजह से तुम्हारा शरीर कमजोर हो गया है, तुम ये भोजन कर लो। साधक ने थाली से कपड़ा हटाया। थाली में गर्मा-गर्म भोजन और एक काढ़ा था। साधक ने भोजन किया और वो काढ़ा पिया। उसे पीते ही उसे शरीर में आंतरिक शक्ति का संचार महसूस हुआ। उसके भोजन समाप्त करते ही थाल वहां से गायब हो गई और उसका शरीर फिर से पहले की तरह मजबूत हो गया। इस चमत्कारिक घटना को देखकर उसने बाबा के चरणों में फिर से प्रणाम किया। तभी उसे याद आया कि उसने बाबा से तो भोजन का पूछा ही नहीं। बाबा ने उसके इस मानसिक प्रश्न का उत्तर देते हुए कहा, मुझे भोजन और पानी की जरूरत नहीं होती है, तुम मेरी चिंता मत करो। आने वाले समय में तुम्हारा भी शरीर इसी तरह का हो जाएगा और तब तुम्हें भी भोजन और पानी की आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन फिलहाल तुम्हारी शुद्धि आवश्यक है। ये कमंडल लेकर जाओ और पास बह रही नदी में स्नान कराओ। बाबा के आदेश का साधक ने तत्काल पालन किया और वो गुफा से बाहर आ गया।
गुफा के बाहर का दृश्य अत्यंत मनमोहक था। हिमालय के ऊंचे हिमाच्छादित शिखर एक स्वप्न की भांति दिखाई दे रहे थे। ये कहानी जारी है। अगले वीडियो में हम आगे की कहानी जानेंगे, इसलिए आप हमारे साथ अगले वीडियो में बने रहें। धन्यवाद।